हेलो दोस्तों, मैं युग एक बार फिर से आप सभी का एक नए वीडियो के साथ बहुत बहुत स्वागत करता हूं एंड I hope कि आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को ये बताऊंगा कि अगर आप Sandblaster हैं या फिर किसी Sandblaster के इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो इंटरव्यूअर आपसे किस किस तरह के सवाल करते हैं जिनका आंसर आपको पता होना चाहिए। सो आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे ही इंटरव्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और उनके आंसर्स को डिटेल में बताऊंगा। तो आइए बिना टाइम को वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। इंटरव्यूअर का सबसे पहला क्वेश्चन तो यही हो सकता है कि sandblasting kyu ki jate hain. सो आपका आंसर होना चाहिए कि sandblasting करके हम किसी मटेरियल के सरफेस पे लगे पेंट, जंग और अनवांटेड पार्टिकल्स को बहुत ही कम टाइम में रिमूव कर सकते हैं। इसके साथ ही कास्टिंग मटेरियल के निशान को भी हटाने के लिए sandblasting को किया जाता है। इंटरव्यूअर अगला क्वेश्चन ये पूछ सकता है कि sandblasting करने के लिए किन किन PPE, it means personal protective equipments को यूज़ किया जाता है। सो, आपको आंसर देना है कि sandblasting करने के दरमियान Sandblaster को gum boot, fire resistance cloth, coverall, leather hand gloves, ear plug, face shield, blaster hood और ब्लास्ट सूट, इन सारी पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स को यूज़ करना होता है। इंटरव्यूअर का नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी हो सकता है कि sandblasting की जो नोज़ल होती है वो किन किन साइजेस में आती हैं। सो आपको बताना है कि ब्लास्टिंग नोज़ल की साइज़ को sandblasting किए जाने वाले मटेरियल के अकॉर्डिंगली चूज़ किया जाता है और ब्लास्टिंग नोज़ल की साइज़ जितनी ही ज़्यादा बड़ी होगी वो उतने ही ज़्यादा जॉब के सरफेस एरिया को भी कवर करेगा। And blasting nozzle mainly one by eight inch, three by sixteen inch, one by four inch, five by sixteen inch, three by eight inch, seven by sixteen inch, half inch, five by eight inch और थ्री बाई फोर इंच की साइजेस में अवेलेबल होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि sandblasting करने के लिए जो ब्लास्टिंग नोजल्स यूज़ की जाती हैं वो कितने टाइप की होती हैं। सो इसका आंसर है कि ब्लास्टिंग नोज़ल मेनली दो टाइप की होती हैं। पहला है स्ट्रेट बोर ब्लास्टिंग नोज़ल और दूसरा बेंड टाइप नोज़ल, या जिनको एंगल नोज़ल भी बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि इंटरव्यूअर आपसे पूछ सकता है वो है कि sandblasting करने के लिए जो एयर का प्रेशर होता है वो कितने बार में सेट किया जाता है। तो वैसे तो एयर के प्रेशर को मटेरियल के टाइप के अकॉर्डिंगली सेट किया जाता है, बट अगर आप किसी ऐसे वर्क पीस के ऊपर sandblasting कर रहे हैं जो माइल्ड स्टील का है तो उसके लिए जनरली एयर के प्रेशर को पाँच बार से लेकर के सात बार के बीच में सेट किया जाता है। इंटरव्यूअर का नेक्स्ट क्वेश्चन ये हो सकता है कि sandblasting करने के लिए ब्लास्टिंग नोज़ल को जॉब की सरफेस से कितने डिग्री में रख के sandblasting करनी चाहिए। सो इसका आंसर होगा कि sandblasting करते वक्त हमें ब्लास्टिंग नोज़ल को जॉब की सरफेस से पैंतालीस डिग्री पे रख के sandblasting करनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि sandblasting करने के दरमियान हमें जॉब की सरफेस से ब्लास्टिंग नोज़ल के बीच कितने गैप को मेंटेन करके sandblasting करनी चाहिए। तो इसका आंसर होगा थ्री हंड्रेड एम एम से लेकर के फोर हंड्रेड एम एम तक। It means sandblasting करते वक्त हमें जॉब की सरफेस से ब्लास्टिंग नोज़ल को 300 mm से लेकर के 400 mm तक के गैप में रख के sandblasting करनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि इंटरव्यूअर हमेशा करता है वो है कि sandblasting करने के लिए किन किन एब्रेसिव मटेरियल्स का यूज़ किया जाता है। सो, वैसे तो ब्लास्टिंग करने के लिए कई एब्रेसिव मटेरियल का यूज़ किया जाता है, but silica sand, nickel slag, copper slag, dry ice और हाई प्रेशर वाटर का यूज़ इंडस्ट्रीज़ में ब्लास्टिंग करने के लिए सबसे ज़्यादा किया जाता है। अगला सवाल है कि abbressive blasting करने के लिए किस तरह से सेटअप किया जाता है। तो sandblasting करने के लिए एक तो सबसे पहले एक एयर कंप्रेसर की ज़रूरत होती है, जिसको होस की हेल्प से ब्लास्टिंग टैंक से कनेक्ट किया जाता है और टैंक के बॉटम से ब्लास्ट होस को कनेक्ट कर दिया जाता है, जिसके एंड में एक ब्लास्टिंग नोज़ल लगी होती है और इसी नोज़ल से हाई कंप्रेस्ड एयर और एब्रेसिव मटेरियल मिक्स होके हाई वेलोसिटी के साथ डिस्चार्ज होते हैं और वर्क पीस की सरफेस पे जाके स्ट्राइक करते हैं, जिस वजह से उस सरफेस पे लगे पेंट, जंग या फिर निशान बड़े ही आसानी के साथ क्लीन हो जाता है। इसके साथ ही हमें एक एयर फिल्टर की भी रिक्वायरमेंट होती है, जिसको एयर होस के थ्रू सबसे पहले एयर कंप्रेसर से कनेक्ट किया जाता है और फिर एयर फिल्टर के दूसरे एंड को हॉस के थ्रू ब्लास्टर हुड से कनेक्ट कर दिया जाता है, जिसका मेन पर्पज़ ब्लास्टिंग करने के दरमियान Sandblaster को फ्रेश ऑक्सीजन प्रोवाइड करना होता है। सो, इस तरह से abbressive blasting करने के लिए हमें एयर कंप्रेसर, ब्लास्टिंग टैंक या जिनको ब्लास्ट मशीन भी बोला जाता है, फिर blast hose, air hose, blasting nozzle, air filter और एब्रेसिव मटेरियल की रिक्वायरमेंट होती है। और इन सारे इक्विपमेंट्स के साथ ही जैसा मैंने आपको पहले ही बताया कि सारी पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स का भी होना ज़रूरी है। इंटरव्यूअर का नेक्स्ट क्वेश्चन हो सकता है कि abbressive blasting कितने टाइप की होती है। सो, वैसे तो abbressive blasting कई तरह के होते हैं, but wet blasting, wheel blasting, hydro blasting, micro abrasive blasting और ड्राई आइस ब्लास्टिंग, ये कुछ कॉमन टाइप की ब्लास्टिंग हैं जो कि आप इंटरव्यूअर को बता सकते हैं। तो दोस्तों ये थे कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और उनके आंसर्स जो कि इंटरव्यूअर अक्सर Sandblaster से करते हैं, या फिर अगर आप एक Sandblaster हैं तो भी ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। एंड आई होप कि ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रही होगी, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you for watching.